हेलो एवरीवन, मैं हूं दीपक जैन और super chemistry trick YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ, हम इंफॉर्मेशन लाए हैं मध्य प्रदेश पुलिस कॉन्स्टेबल वैकेंसी के बारे में, जो एग्ज़ाम डेट पहले जारी हुई थी, फिर एग्ज़ाम कैंसिल हुई और दोबारा से उसकी ऑनलाइन फिलअप की फॉर्म फिलअप डेट निकल चुकी हैं। आज हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो हम सिंपल से पीईबी वेबसाइट पे जाइए आप सभी और इसको सर्च कीजिए। तो जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल, इसको क्लिक कीजिए। तो हिंदी इंग्लिश दो ऑप्शन रहेंगे, इंग्लिश हिंदी आपके अनुसार आप चुन लीजिए। इसके अंदर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट टेस्ट 2020। ये एडवर्टाइजमेंट जो फर्स्ट में निकला था वो रिवाइज रूल बुक वन और रिवाइज रूल बुक टू और प्रेस रिलीज। प्रेस रिलीज के अंदर उस एग्जाम को स्थगित के लिए है। अभी रिवाइज रूल बुक टू जो है उसके अंदर आपको रिसेंट मतलब इंफॉर्मेशन है, तो तो आप सभी इसको क्लिक की क्लिक कीजिएगा रिवाइज रूल बुक टू को और इसको डाउनलोड कीजिए। तो इसका पीडीएफ ओपन हो जाएगा, जो भी रिसेंटली पीईबी ने वैकेंसी के रूप में इसमें डाला है कि क्या संशोधन हुआ है। तो दोस्तों, इसमें ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप की डेट अब 16 जनवरी 2021 से इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप किए जाएंगे, जो 30 जनवरी, याद रखिएगा 30 जनवरी से पहले जो जो इसके लिए पात्र अभ्यर्थी हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं 30 जनवरी तक। तो इसके लिए हमने इससे पहले वाले वीडियो में पूरा समझाया हुआ है कितने प्रश्न पत्र होंगे और एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा। आज तो आज तो इस वीडियो में केवल आप सभी को ये इन्फॉर्म करने के लिए कि वापस से इसके ऑनलाइन फॉर्म फिलअप की डेट आ चुकी है, तो आप सब इस मतलब 16 तारीख से इसके फॉर्म भर सकते हैं। तो इसके जो थर्ड पेज है इसमें शॉर्ट में सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है पीईबी ने। तो इसके आवेदन पत्र भरने की समयावधि देख लेते हैं। 16 तारीख से आप इसके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो 30 तारीख तक फॉर्म फिलअप करने की डेट है, और 15 दिन आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए मिलेंगे और 20 दिन इसके कुछ त्रुटि रह जाती है तो उसके संशोधन के लिए आपको टोटल 4 तारीख तक आप संशोधन कर सकते हैं। ऑनलाइन जो आवेदन भरने की अंतिम तिथि 30 तारीख से 4 तारीख के बीच में, और 16 तारीख से आप कुछ आपसे फॉर्म भरते समय त्रुटि रह जाती है तो वो आप संशोधन कर सकते हैं। और ऑनलाइन परीक्षा की जो पहले पीडीएफ में एग्ज़ाम नहीं शो हो रही थी, पर इसमें आपको अब क्लियर कट एग्ज़ाम की डेट आ चुकी हैं। तो एग्ज़ाम इसकी 6 मार्च को होगी, 6 मार्च से प्रारंभ होगी। अभी 6 मार्च से प्रारंभ होगी तो एक ही दिन की होगी क्या आगे वो सारे दिन तक चलेगी, तो आपके जो जो प्रवेश पत्र आएंगे उसमें उसके अनुसार आपके डेट आती जाएगी। 6 मार्च से इसकी एग्ज़ाम प्रारंभ होगी, तो उस हिसाब से आप तैयारी करना चालू कर दीजिए, क्योंकि आज पंद्रह जनवरी हो चुकी है तो जनवरी, फरवरी, मार्च बहुत ही कम समय बचा है, दो ढाई महीने महीने का। तो उस अनुसार आप तैयारी कीजिए इसकी फटाफट। और उसमें दो प्रश्न पत्र होते हैं, प्रथम और द्वितीय, सॉरी दो पाली में इसकी परीक्षा होगी। प्रथम पाली जो नौ से ग्यारह बजे के बीच में रह, रहेगी और द्वितीय पाली तीन से पाँच बजे के बीच में रहेगी और दोनों पेपर सौ सौ अंक के होंगे। जो केवल जीडी एग्ज़ाम दे रहे हैं, आरक्षक जीडी, उनके लिए एक ही प्रश्न पत्र रहेगा और जो टेक्निकल में है उनको लो उनके लिए दो पेपर रहेंगे। उसके अनुरूप इसमें इसकी आवेदन शुल्क है परीक्षा के। आप आवेदन फिलअप करेंगे तो आपको कितने रुपए लगेंगे वो इसमें दिए हुए हैं। अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए दो प्रश्न पत्र जो देंगे टेक्निकल और जीडी वाले, उनके लिए आठ सौ रुपये की राशि का लगेगा ऑनलाइन, और एक प्रश्न पत्र के लिए छः सौ रुपये अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए, और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, वो भी केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए, उनके लिए दो प्रश्न पत्र वालों के लिए चार सौ, एक प्रश्न पत्र वालों के लिए तीन सौ रुपये इसमें देय होगा। और संशोधन के लिए प्रत्येक संशोधन बीस रुपये लेंगे, इसमें दिया हुआ है। और एग्ज़ाम शहर के बारे में बात कर लेते हैं, कौन कौन से सोलह शहरों में इसका पेपर होगा तो वो देख लीजिए। सोलह सिटीज़ है। फर्स्ट भोपाल है, इंदौर है, जबलपुर है, ग्वालियर है, उज्जैन, नीमच, रतलाम, मंदसौर, सागर, सतना, खंडवा, गुना, दमोह, सीधी, छिंदवाड़ा और बालाघाट। सोलह शहर जहाँ भी आपको नज़दीक रहे उसके अनुसार आप क्रम चुन सकते हैं फॉर्म फिलअप करते समय, और उसके अकॉर्डिंग आप ऑनलाइन परीक्षा का केंद्र चुन सकते हैं। जी दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन अभी रिलीज़ हुई है तो आपको शेयर करना बहुत ज़रूरी था, जो किया। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें, जिससे कि उनको पता चले कि दोबारा से इसकी फॉर्म फिलअप की डेट निकल चुकी है, तो वो फॉर्म फिलअप कर सकें तीस तारीख से पहले पहले और जल्द से जल्द उन्हें रोज़गार मिले। Thank you दोस्तों, thank you.